अलोक वन में जहां श्रद्ध हालूओं के लिए मंदिरों के कपाट खोल दिये गए थे लेकिन वहीं आप कोरोना वे बढ़ते मामलों को देखते हुए व्रिंदा वन के विश्व प्रस्द ठाकुर बाक्य पहारी मंदर और उसके साथ ही व्रिंदा वन के सभी मंदरों को 31 जोलाई तक श्रद्ध हालूओं के लिए बंद करने का वैसला लिया गया है सभी मंदरों में ठाकुर जी की सेवा, पूजा, काका वहां के प्रम्ध को और सेवा करने वाले लोगों के द्वारा किया जाएगा लेकिन आम श्रद्ध हालूओं को मंदर बीश करने की आनुमती नहीं रहेगी जेहां आपको बता दे जुश्रद्धालू ठाकुर जी का दर्शन करना चाहते हैं, वंदरा करना चाहते हैं, उनके लिए ओनलाइन सेवा जारी रहेगी भक्त जन मंदर की वेबसाइट, फेस्बुक, वाट्सैप, इंस्ट्राक्राम और यूटूब आदी शूशल मीडिया पर ठाकुर जी के दर्शन कर सकते हैं, व्रिंदुक्रबंध को एवं सेवा यतों ने मंगलवार को ओनलाइन आठक बुला कर ये निर्णे लिया कि मंदर आने वाले श्रद्धालों की भीड के नियंतरन की जम्मेदारी कोरोना वाइरस संक्रमण के बीच सरकार द्वारा मंदर प्रबंधन पर डाले के मद्दे नजर, मंदिरों को फिलहाल ना खोलना ही उचत होगा, इसी में देश की भलाई है, अभी फिलहाल ये फैसला 31 जुलाई तक का लिया गया है, लेकिन आगे देखें कि आगे अगस्त में मंदिर के दर्वाजे खुलते हैं या नहीं, नेक्स्ट नाइन स्प्रीच्छल से आर्थिक रिपोट